Ayurved for you के इस यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। जैसा कि आप सबको पता है कि खान पान यानी आहार का पाइल्स या गुद विकारों पर सीधा असर पड़ता है। जिस तरह से गलत खान पान पाइल्स का मुख्य कारण है, ठीक उसी तरह से सही खान पान से पाइल्स के सिम्टम्स को कंट्रोल, यहाँ तक कि परमानेंटली क्योर भी किया जा सकता है। और आपको यदि कुछ ऐसे आहारों के बारे में पता चल जाए जिनका आयुर्वेद में पाइल्स पर डायरेक्ट या इनडायरेक्ट एज ए मेडिसिन उपयोग होता हो, तो ये तो ऐसी बात हुई आम तो आम और गुठलियों के भी दाम। तो इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं कुछ ऐसे खास आयुर्वेदिक आहार द्रव्य जिनका स्पष्ट रूप से पाइल्स पर एज ए मेडिसिन उपयोग मिलता हो। तो पेश है पाइल्स में श्रेष्ठ आयुर्वेदिक आहार। इनमें सबसे पहले है छाछ या मट्ठा, जिन्हें आयुर्वेदिक भाषा में तक्र भी कहते हैं। आयुर्वेद में लिखा है तक्राभ्यासो अर्श, यानी पाइल्स में तक्र खूब पिया करो। जिन्हें पाइल्स है उनके लिए टॉनिक का काम करता है। ये तक्र गड़ी शक्कर या सेंधा नमक जीरे के साथ पीना चाहिए। पाइल्स पर उपयोगी तक्रारिष्ट इसी तक्र से बनती है। सूरण, जमीकंद या अरबी, जिसके बारे में विशेषाद अर्शसाम पथ्यम ऐसा रेफरेंस मिलता है, यानी special wholesome food for piles. इसको कद्दू के साथ उबालकर खाना चाहिए या टुकड़ों को सुखाकर पाउडर बनाकर रोज़ खा सकते हैं। सूरण आदि मोदक जैसी दवाइयों में इसका उपयोग होता है। अगला चांगेरी यानी तीन पतिया की भाजी, इसे मराठी में अम्बूटी भी कहते हैं। उत्तर भारत के देहाती इलाकों में लोग इसका सेवन करते हैं। ये खाने में खट्टी होती है। इसकी आप चटनी बनाकर या सब्जी बनाकर इस्तेमाल कर सकते हैं। चांगेरी घृत नाम की मेडिसिन इसी से बनती है। नेक्स्ट मातुलुंग यानी बिजोरा नींबू। वैसे तो सभी प्रकार के नींबू पाइल्स में फ़ायदेमंद होते हैं, लेकिन बिजोरा नींबू खास है। सलाद के साथ या अचार बनाकर नियमित इसका सेवन पाइल्स में काफ़ी फ़ायदा पहुंचाता है।
वृक्षाम्ल यानी कोकम, महाराष्ट्र के कोकण और कर्नाटक के तटवर्ती इलाकों में पाया जाता है, खाया जाता है। इसका भी भोजन में रेगुलर इस्तेमाल करके आप पाइल्स को काफ़ी कंट्रोल कर सकते हैं। नाग केसर, खूनी बवासीर में मक्खन और गड़ी शक्कर के साथ देने पर खून बहना रुक जाता है। और वैसे भी नाग केसर डाइजेशन इम्प्रूव कर पाइल्स में काफ़ी राहत देता है। खूनी और बादी दोनों बवासीर में इस्तेमाल कर सकते हैं। कुल्थी की दाल, नियमित कुल्थी के दाल का इस्तेमाल अपने भोजन में करें क्योंकि ये मसों को कम करके पाइल्स में राहत देने का काम करता है। उड़द की दाल, इडली, डोसा, उत्तपम जैसी साउथ इंडियन डिशेस में उड़द की दाल भरपूर मात्रा में इस्तेमाल होती है और आप डायरेक्टली भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये भी पाइल्स में वन ऑफ the best आहार है। प्याज, बादी किस्म के बवासीर में प्याज का रस छाछ के साथ पीना चाहिए और खूनी बवासीर में मिश्री के साथ। भाई बादी बवासीर के लिए तो ये खास पथ्य बोली गई है। इसके बाद लौकी, दूधी, साग सब्जियों में इसका अधिक से अधिक उपयोग करें। शुंठी या सोठ, चरक संहिता में एंटी पाइल्स मेडिसिनल ग्रुप्स यानी अर्शोघ्न गण में इसे रखा गया है। सोठ आयुर्वेद की कई दवाइयों में इस्तेमाल होती है। डाइजेशन की प्रॉब्लम दूर कर पाइल्स में ये राहत देने का काम करती है। शतावर यानी एस्पेरेगस देश विदेश में खाई जाने वाली बेहतरीन साग है। आयुर्वेद में इसे ताकत देने वाली और अर्श के लिए विशेष पथ्य माना जाता है। धनिया, धनिया का पाउडर मिश्री मक्खन के साथ खूनी बवासीर में काफ़ी फायदेमंद होता है। तिल, मक्खन के साथ समान मात्रा में खाने पर खूनी बवासीर में आराम मिलता है। दालचीनी, खासकर बादी किस्म के बवासीर में ये काफ़ी फायदेमंद होता है।
किया है। इनका भोजन में नियमित उपयोग पाइल्स में राहत देने का काम करेगा, लेकिन ध्यान रहे खूनी और जल।